हाई वीवर्स जाइका इंज्या का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे साही मटन कोर्मा बनाने की रेसिपी जो बहुत ही आसान है तो चलिए सुरू करते हैं साही मतन कोर्मा बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम मतन необходимо मिखें त्युन नमक से दोटी स्पून धन्या पावडर दोटी स्पून अध्रखो ले जुन का पेश्ट की आफ तीश्पून गरम मसाला एक टीस्पून लाल मीच पावडर एक टीस्पून कश्मिरी लाल मिच पाउडर हाफ ती स्पुन जीरा पाउडर सो ग्राम दही तीन मेडियम साइज की फ्राई की वी प्याज और खड़े मसाला में हमने लिए तीन छोटी इलाइची एक बड़ी इलाइची पांच लूंग एक जावतरी का फूल और एक दालचीनी इसी के साथ हमने लिया है ए एक टेबल स्पुन नारियल का पाउडर याने की खोपरा खमर 8-10 बादाम 8-10 काजू इसमें थोड़ा सा पानी एट करके इसका अच्छे से पेश्ट बना लेंगे मटन को मैइन एट करने के लिए हम इन इंग्रीडियंट्स को मटन में एट करेंगे दहीं धन्या पाउडर नमक जीरा पाउडर कस्मीरी लाल मेच पाउडर लाल मेच पाउडर गरम मसाला अधरको लेसुन का पेश्ट इन सब को मटन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने सारे इंग्रीडियंट्स को अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे ढख कर एक घंटे के लिए मेरिनेट करेंगे हमने कुकर में आधा कब तेल गरम कर लिया है अब हम इसमें एट करेंगे दो तेज पत्ते और हमने जो खड़े मसाले लिये थे उसे भी इसमें एट कर देंगे कुछ सेकेंड बाद हम इसमें एट करेंगे महीन एट किया हुआ मतन गेस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसे दस मिनिट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे यहाँ पर मटन को भूनते हुए दस मिनिट हो चुकी है हमने जो फ्राई की हुई प्याज ली थी उसे मिक्सी में दरदरा पीस लिया है इसे हम इसमें एट कर देंगे और हमने जो नारियल पाउडर, काजू और बादाम लिये थे उसका भी फाइन पेस्ट बना लिया है इसे भी इसमें एट करेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पांच मिनिट तक और भूनेंगे जब तक इसमें से तेल ना रिलीज होने लगे इसमें से तेल रिलीज होने लगा है अब इसमें एक चोथाई कप पानी एट करेंगे मिक्स कर लेंगे और अब हमें इस पर लीड लगा देनी है हाई फ्लेम पर एक सीटी आने के बाद इसे लो फ्लेम पर 10-12 मिनित तक और पकाएंगे गेस की फ्लेम को ओफ करके इसका पेसर रिलीज होने देंगे और इसके ढखकन को खोल कर इसे एक बाद चेक कर लेंगे अब गेस की फ्लेम को हाई करके इसमें ग्रेवी के लिए एट करेंगे एक कप पानी अच्छे से मिक्स करके इसे हाई फ्लेम पर पांच मिनित तक पकाएंगे पानी एट करने के बाद हमने इसे हाई फ्लेम पर पांच मिनित तक पका लिया है ये देखिए हमारा साही मतन कोर्मा बनकर बिल्कुल तयार है अब गेस की फ्लेम को ओफ करके इसे डिस आउट कर लेंगे खाने के लिए तयार है साही मतन कोर्मा देखा आपने इसे बनाना कितना असान है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और कॉमेंट में हमें जरूर बताएं कि ये रेसी को आपको कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले